आज हम बिनाएंगे एक बहुत ही डिलीशियस पेडा मिठाई और ये वली जो मिठाई हम बनाएंगे इसमें ना तो आपको घी की ज़रूरत पड़ेगी ना ही मावा या चाशनी की और ना ही इसमें आपको गैस जलाने की ज़रूरत पड़ेगी तो बहुत ही इजी रेस्पी खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी बनती है और बहुत ही कम इंग्रीडियन से बहुत ही सस्ते में ये बनकर तयार हो जाती है आपको आज की रेस्पी अच्छी लगेगी तो इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले दो पैकेट लिए पारलेजी बिस्कित के ये मैंने जो 10 र लेने और इसको जो अच्छी तरह से इसके बाद ग्राइंड कर लेने तो ये देखे बहुत ही महीन पाउडर हमने इसका बना लिया इसको अच्छी तरह से जो पीस लिए बहुत ही फाइन पाउडर इसका बनकर तयार हो गया अभी हम इसको एक दूसरे बरतन में ट्रांसफर करलेंगे और इसके बाद हम इसमें एड करेंगे एक चमड़ गोक्वाउडर को पाउड़र भूत चोडे को minist तो कोको पाउडर को भी है जो हमने इसमें अच्छी तरह से मिला दिये अब हम इसमें डालेंगे पिसी हुई चीनी को मैंने मिक्सर ग्राइंडर में पीस लिए तो तीन चम्मच मैं इसमें चीनी एड़ कर रहे हूं तो बिस्किर जादा यह वाले जो जादा मीठे नी होते हैं जादा पिसी हुई चीनी एड़ कर दिये और इसको भी हम अच्छी तरह से मिला देंगे इसके बाद मैंने यह तीन चम्मच मिल्क पाउडर पाउडर भी मीठा होता है तो मिल्क पाउडर जूपा इसको बहुतarin मावा वाला टेक् decorated बहूती अच्छा पसंद के किश्मिष भी आप इसमें एड़ कर सकते हैं तो यह वहले ड्राइफ रूट से जो आप इसमें एड़ कर सकते हैं तो इसको भी हमने इसमें अच्छी तरह से मिला दिया है अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा-थोड़ा करके दूद रूम टैंपरेचर पर रखा इसमें जो टोटल चार चमच के करीब दूद लगा है तो मैं इसलिए आपको भूल रही हो अपने इस चीज का ध्यान रखना दूद एक सम एकदम से नहीं डाला चमच की हल्प से इसमें डालिए और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए तो यह देखिए हमने इसको इस सारे पेड़े यह जो बना कर तयार कर लिए है और टोटल इसमें से जो बारा पेड़े बन कर तयार हुए है अब मैं इसको उपर से जो सिल्वर वर्क इसके उपर लगा रही हो आप जैसे भी चाहें इसको गार्णिश कर सकते हैं तो यह हम इस तरह से जो सारे पेड़ों पे सिल्वर वर्क लगा देंगे और साथ में इस पे थोड़े से है जो बरीकटे हुए पिस्ता और बदाम लगा रही हो इससे है जो इनकी लुक बहुत ही प्यारी है और देखने में बहुत जादा अच्छे लगते हैं और यह देखिए यह मिठाई है नो कहीं से भी ऐसी नहीं ल के वाली रेस्पी जरूर प्राइए कीजिएगा और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बेला इकन को प्रेस कीजिएगा जल्दी ही हम लोग मिलेंगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई टीक कियर